तो बेस्ट स्मार्टफून अंडर 12,000 तो बई अगर आपका बजिट 12,000 है, 12,000 के बजिट रेंज में आप एक स्मार्टफून लेना जाते हो, पावफुल स्मार्टफून लेना जाते हो, ये वीडियो इस्पेशली आपके लिए कर रहा हूं, तो बात करते हैं सीधा नंबर 4 की number 4 की बात करो लेकिं number 4 and number 3 को मैंने दोनों को combine कर दे दोनों का price range आपको same देखने को मिलता है and specification भी ज्यादा तर आपको same देखने को मिल जाते हैं मैं बात कर रहा हूं Redmi Note 9 की and मैं बात कर o garao बहुत ज्यादा संही लगते हैं इंड सबसे पहले बात करते हैं realme 7i की दिस्प्लेट की बातों को 6.5 in-ch IPS LCD देखने को मिल जा थी जो क madam delighted और ग्रीक्सविज्ञ टीकी प्रडेक्शन के साथ देखने को मिल जाते हैं पॉर्सासर की बातों को Snapdragon 662 देखने को मिल जाता है जो कि 11 nanometer technology के साथ बेस्ट बेंटरी की बात करूं अपको 5000 damage की बेंटरी मिल जाती प्लस आपको ठारा वाट का फार्ट आफ चार्जर देखने को मिल जाता है कैमरे की बात कर लेते हैं आपको कॉर्ड कैमरा स्ट देखने को मिल जाता है 64MP प्लस अपक्सल में आपक्सल में आपको बता देना चाहता हूँ आपको कौर कामरा स्ट मिल जाता है लेकिन सौरी आपको 4K option नहीं देखने को मिलता आप 4K में रिक्वार नहीं कर पाओ ठीक है सेलफी की बात करूं को 60MP जतेये वेरेंज में सेट बैठता है मतल Sarge सेसे में सेवन आज को मिल जाएगा तो यार मैं आपको डिस्प्रेखिने को मिलती है तो यार इसका डिस्प्लेई साइज थोड़ा सा बड़ा है तो आप देख लेना ठीक है, processor की बातों को इसमें आपको Helio G85 देखने को मिल जाता है, जो की MediaDack की और से processor देखने को मिल जाता है, गेमिंग प्रोसेसर अगर आपने गेमिंग वेरा करनी है आप दोनों स्मार्टफोंस पे कर्स होगे आपको कोई भी प्रावलम इशू नहीं आने वाला जो यह प्रोसेसर है यह 12 नानोमेटर टेक्नोलजी के साथ वेस्ट है जो मैंने आपको व्यलमी 7i बताया था वह 11 नानोम आपको ऐसेम देखने को मिलता है 502 यम्याइज की बैंटरी मिल जाते है प्लस को 22.5 वर्ड का का फार्ट चार्जर मिल जाता है उसका यह आजाता है टेस में रूइर्वर्स चार्जिंग आपको स्पोर्ड देखने को मिल जाती जू की इस फोन की खासफित हो जाती है टिका यह समिन मतलब बन जाता है कामरे की बात करों आपको 48 इस प्लस एड माफ excellent फ्लस2 मेंडा प्लस2 मेडाशन के साथ कारो के मिल जाता है लेकिन इसमें भी आपको फोर के उप्सें नहीं देखने को को मिलता है लेकिन अगर आप फोर्टोस वगरा क्लिक अड़ करने के ज़्यादा श्कीन हो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा से होने वाला विकरज इसका जो बैक कैमरा सच में बहुत ही ज़्यादा पिच्छ क्वाल्टी उसकी बहुत अपर होती है सेलवी की बात करूँ आपको 30 मबरक्स से सेलवी मिल जाते हैं प्रास की बात कर्णा आपको अपने इसरान के यह तो फोड़ा साथ ज़्यादा बैटर है इस कंपेर्जन की ये इंठाब के लिए जा सकते हो मैंने आपको पहले पर्ता दिया कि आपको 90 refresh rate के साथ उसकी display देखनी को मिल जाती है एंड उसका जो प्रसेसर है वो थोड़ा सा ज्यादा बैटर है as comparison किया ज़िए Redmi Note 9 से ठीक है लेकिन उसका जो design है color है मतलो Redmi Note 9 के जो colors आते हैं ज़ाइन ज़ाइन लुक वाइस वो phone ज्यादा बैटर लगता है Realme 7i से तो आप देख लेना अगर आपको design matter करता है तो Redmi Note 9 आपके लिए perfect हो सकता है अगर आप पो प्रसासर ज्यादा तगड़ा जाहिए अगर आप hardcore gaming करना चाहते हो तो Realme 7i आपके लिए perfect डील हो सकता है आप चैबूर कर सकते हो मैंने प्रवाइड किया है अगर आप specification पढ़ना चाहते हो देखना चाहते हो प्रचेज करना चाहते हो जैसे भी करना चाहते हो आप कर सकती हो आगे बात करते है नंबर टू की बात कर लेते हैं नंबर टू पर यार मैंने रखा Redmi Note 10 को अगर इस smartphone की बात करूं सबसे पहले य निया लांच हो है और इसके color गरा बहुत ही ज़्यादा प्यार ही देखने को मिलता है आपको color wise तो बहुत ही प्रसंद आने वाला है और इसकी look भी बहुत ही अपर है और back side में जो camry की shape है वो इसको बहुत ही ज्यादा सूट गरती में आपको बता देना चाहते हूं यह ती तीन colors में देखने को मिलता है तीन वेड में आता है यह phone plus आपको super amulet display देखने को मिल जाती है जो कि gorilla glass 3 की production के साथ देखने को मिलती है तो यार 11 से 12000 के budget में आपको super amulet display देखने को मिल जाना वो सच में आपका जो experience है अगर आप Netflix, spam video, YouTube वीडियो देखने के ज़्यादा श और camera setup देखने को मिल जाता है जिस पे आप 4K video recording कर सकते हो 30 fps पर्टीक है आपको 30 map से selfie मिल जागी प्लस मैं आपको बता देना चाहते हूं जो यह phone है यह dust proof आपको phone देखने को मिलेगा तो यार एक चीज़ में आपको और भी recommend करना चाहते हूं अगर आप इस phone को लेना चाहत जो की gorilla glass 3 की production के साथ देखने को मिल जाता है पर सासर की बातों को snapdragon 6 7 8 देखने को मिल जाता है जो की 11 टेक्नालीजी के साथ बेस्टरी की बात करूं आपको 5000 ms की battery मिल जाती प्लस आपको 33 Watt का power charger देखने को मिल जाता है कैमरे की बातों को core camera setup मिल जाता है प्लस पही मैं जाता हूं अगर आपको camera के related smartphone चाहिए अगर आपने वीडियो recording करने या photos लेनीया डील्स बनाते हो टिक टॉक बनाते हो आपके लिए ये smartphone perfect deal हो सकता है selfie की बातों को 30 में आपको selfie मिल जाती है प्लस आपको selfie भी अच्छी मिल जाती है प्लस camera application में आपको कई ऐसे features मिल जाते है जो कि आपकी video recording को photos को बहुत ही आगे तक लेकर जा सकते है तो इस चीज को आप ध्यान में रखना अगर आप इसको लेना चाते हो आप ले सकते हो लेकर 14,000 के budget range में यह मिल जाता है 12,000 के budget range में आपको 4GB RAM के साथ देखने को मिलेगा तो आपका अगर बजट है 12,000 आप पैसे पे कर सकते हो मतलब यह phone को purchase कर सकते हो आपका पैसा खराब नहीं जाने वाला because specification की according पूरा loaded आपको smartphone देखने को मिल जाता है तो या design look wise तो बहु बहुत बता दिया कि तीन colors में देखने को मिलता है तीन उप colors को बहुत ही ज्यादा सूट करते है हाथ में पकड़ा होगा कहीं hold करके लेकर जाओगे या वो सूट करने बाला है आगे बात कर लेते है number one की number one की बात करने number one पर यार मैंने रख्खा Poco M2 Pro को तो सबसे पहले ब देखने को मिल जाते हैं तो यहां डिस्प्ले की बातों को 67 डिस्प्ले देखने को मिल जाते हैं जोकी 60 refresh rate के साथ आती मैंने 120 लेकिन 60 refresh rate के साथ देखने को मिल जाता है मतलब अगर आप high setting पे gaming करना जातो भी आप normally easily कर सकते हो आपको lagging issue नहीं देखने को को मिलेगा कोई भी प्राउब्लम नहीं आने वाली अगर आप multi task भी करना जाते हो storage की बात करूँ आपको 6 GB RAM के साथ देखने को मिल जाती है बैंटरी की बात करूँ आपको 5000 mAh की बैंटरी मिल जाते है प्लस 33 वाट का fast charge दिर कैमरे की बात को 48 में पक्सल के साथ कैमरा देख अगर मेरा मतलब मुझे पोको एंटरी हो सकता है अगर मेरा मतलब मुझे पोको एंटरी नहीं पसंद आता तो मैं जाता है वह पूरा प्रफेक्टी हो सकता है एंट भी अगर मेरा बजट 10 से 11,000 होता है तो मेरी लिए पोफेक्ट डील हो सकता है था रेटमी नोट 9 में उसी क्या हो जाता है विकास मुझे इसका कलर उसके डिजाइन उसकी कैमरा क्वाल्टी एंड जो इसके स्पैसिफिकिकिशन आते है वह बहुत ही ज्यादा सही लग यही पर हुजाते है अगर आपको मेरी वीच ही वीडियो को लाक कर दे cleanup ďेहें कpling दोस्तों के दोस्तों के भी दोस्तो को बितना उनको भी इंस्तागर और सब्सक्राइब घंटे एक लाख में आपको पस्ताइस फाल होिडिक लेट है वहाल लगने टो तो अगर आप लैप्टाप लेना चाहते हो 20,000 से लेकर आगर आपका बज़्ट यार चार लाग तक भी हो जाता है सब भी की वीडियो यार मैंने कियो है मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जागी उसको चाहर कर लेना आपके लिए भी हलफल हो जागी मेरे लिए विजार सही है मेरे व्यूज गरावाट जानगे और किया तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर जादे करते हैं तो मिलते हैं नाक्स्ट वीडियो में लिए वीडियो के साथ तैंक यू